पित्री सारी अलुकमा उमंग, मा डाइनिंग टेबल पे बैटकर कुछ फोन कॉल्स लगा रहे हैं अब मेरी बात ध्यान से सुनो मैं अपना फोन ले जाकर उनके फोन के बास रख दूगे और तुम ठीक पांच मिनिट बात फोन करना और वही सब कहना जो हमने डिसकास केया था ओके मा मुझे बड़ी बेचैनी सी हो रही है तो मैं थोड़ी देर के लिए लॉन में चक्कर काटने जा रही हूं मैं चाहूं जब गलत कर्म कर रही थी तभी पूछने आई थी यह पूछने का ढोंग कर रही हूं जाओ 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 पुझाएगा ये किसका फुझाएगा ये तो छोती कागडी का फोन है किंजल ऐसा नहीं हो सकता है मैं अपने बच्चे को इलेश का नाम नहीं दे सकता किंजल तुम्हें सबको बता नहीं होगा कि ये बच्चा इलेश का नहीं बल्कि मेरा है अमंग का अलो किंजल तुम सुन रही हो ना अलो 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 वाव छोती कागडी वाव तुमने तो सारे रेकॉर्ड ही तोड डाली अब इतने दिन ये सोच रहे थे कि इस बच्ची का दिल किसी पर आ गया है लेकिन नहीं ये पच्ची तो अपने आशिक की बच्ची की मा बनने की तयारिया कर रही है ये ब्रेकिंग यूस तो ममी को देन ही बड़ेगी नेना बेन का नंबर तो मिल गया सिसे हलो नेना बेन जैशी क्रश्न, कोकीला अब में आसे कैसे निकलूँ? हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपकी नाराज़गी जायज है पर क्या करो देखेना आपका नंबर नई डायरी में ढून रही थी और निकला पुरानी डायरी में से कोई बात नहना बेन अगर आप कल संगीत में नहीं आ पा रही है तो लगन में जरूर आईएगा किंजल को आशिरवात देना है हाँ भले फोन मुक कूचू जैशी कृष्ण जैशी कृष्ण भी भगवान काकी जी आप राशीत तुम यहाँ ओ तो आप दूसरों की बाते सुनने के लिए तेबल के नीचे घुसा जा रहा है यह मूदी परिवार की बहू ओकर तुम्हे ऐसी हरकत करते हुए शर्म नहीं आती है नहीं काकी जी आप गलत समझ रही है तो टेबल के नीचे घुस कर क्या कर रही थी वो वो मेरे कान के बूंदों का पेज गिर गया था तो वही डून रही थी तो पहलो भी तो पहलो भी थी आज की ताजा खबर आज इस मूदी के संस्कारो वाले घर में उनके ही सुपुत्री के कर्म ऐसा जल जला लाएंगे की पूरा राजकोट हिल जाएगा ये खबर तो ममी की कलाकारी में नए रंग ही भर देगी जब तस्वीर सामने आएगी तब लोग दातों तले अपनी उंगलियाई दबादेंगे वाट ममी का फोन क्यों नहीं लग रहा है इतनी चटपटी खबर और ममी से फोन पे पाक नहीं हो पा रही है भही पुरानी आदत फोन चार दिनी किया होगा अरे राशी चलो अच्छा हुआ तुम आ गए कल के संगीत की ढेरो तैयारियां करनी बाकी है एक काम करो ये जा कर गोपी को दे देना और उससे कहना कल संगीत के फंक्शन के वग गद्दे जो बिच्छाने न उन पे ये चद्दर बिच्छने के लिए काम आएंगी पगवान ममी के घर गई थी तो कम से कम आधे दिन तो काम से बच गई थी लेकिन अब नहीं गर में पैर रखा कि काम के गठर मेरे सिर्पे अब एक काम करती हूँ ममी को मैसेज छोड़के रखती हूँ कि फोन चार्ज होते ही मुझे फोन करे परना अगर यह बात जादा देर मेरी पेट में रही ना तो मेरा पेर जरू फट जाएगा जैसे करें भाबी जी अब जैसी करश्रे है मामे टेंट से कद्दे ले कराया हैं कहा रखोने हैं तीक उस तरह फरक दीजी जी मानी लोई पिडी नी डोबी डफोर जल दिया जी नानी भाबी तुमें बताया था ना संगीत के लिए टेंटाव से गद्दे आने वाले हैं हां तो वो गद्दे आ गए हैं तुम जाके उन्हें बता दो कि वो गद्दे कहां रखने अने हां कल सुबह तुम अर्गोपी वव दोनों मिलकर गद्दे लगवा भी देना जी और सुनो रसोडे की सफाई कर दी तुमने नहीं नानी भावी नहीं मतलब मतलब ना रसोडा साफ हुआ है और नहीं वहां कुछ खाना पिना बन सकता है अब आने वाले महमानों को चाय तक नसीब नहीं होगी तुम तो यहीं चाती हो ना कि आने वाले महमानों को मैं आने से मना कर तुम बस यही बची कुची बदनाम बाकी थी, वो भी हो जाने दो, हो जाने दो पूरे राचकोट को खबर, लगता है, शायद मा को सब पता चल गया, अब तुम पेड़ के ठूट की तरह यहां क्या खड़ी हो, अने सामभड, गोपी वो को बताना मत भूलना की गद्दे आ गए हैं, चल जा आवे, माँ, बहुत बेचेनी हो रही थी ना तुम्हे, तहल कर आगई, अब मन हलका हो गया, हाँ माँ, कोकिला, तुमने मुझे बताया नहीं कि किनजल की किन-किन सहेलियों को शादी के लिए बुलाना है, चल अरे, यह यह है, बोल दिक रहा, तेरी कौन-कौन सी सहेलियों को निमंतरन भेजने मुझे नाम बता दे में लिख लेती लीsan. किसी को भी नहीं. कोकिला, किन-जल की सहेलिया वे? मैंने कहाना मोटा भावि किसी को भी नहीं बुलाना है. पहली वात ना तो किंजल की कोई ऐसी खास दोस्त है औने बीजी वात अगर दोस्त है भी तो दोस्ती के लायक नहीं है दोस्ती के नाम पे कोकिला जरी तारी मर जी मैं वहां का काम देख लेती हूँ लगता है उमा के वोन से मा सब कुछ जान गई है इसलिए तो कम से कम मेमानों को बुलाना चाहती है इधर आओ इधर आओ किंजल मेरी आँखो में देखो मैंने तुम्हारे दोस्तों के लिए इसलिए मना किया क्योंकि अब मैं अच्छी तरह से जान गई हूँ कि तुम्हारे दोस्त कैसे हैं और क्या है ना उन्हें सही और गलत की पहचान है और उनकी संगत में रहकर तुमने शादी से पहले ऐसी हरकत की जिसके बारे में मैं सपने में भी नहीं सोच सकती हूँ मेरी बेटी होकर तुमने शादी से पहले जी ना तो मैं तुम्हें बधाई दे सकती हूँ और ना ही तुम्हें मेरा आशिर्वात मिलेगा इलेश और उसका बच्चा तुम्हें मुबारक हो आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगेगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टापलस यूट्यूब पेज को